हेलो Earth sign, जो भी सिंगल है earth sign Capricorn, Virgo, Taurus, तो ये रीडिंग आपके लिए है नवंबर के मंथ की। तो देख लेते हैं कोई न्यू लव आपकी लाइफ में आ रहा है या नहीं। पहला कार्ड आया है three of swords, next card ten of cups और नेक्स्ट है moon card and the last है थ्री ऑफ वैंड्स। तो बात कर लेते हैं हम ये चार कार्ड्स की। तो सबसे पहले किसी बात को लेकर जो Earth sign वाले हैं वो हर्ट फील कर रहे हैं, दुखी फील कर रहे हैं किसी वजह से। हो सकता है because of कुछ लोगों के केस में यहाँ थर्ड पार्टी सिचुएशन थी, कुछ लोगों का अभी पास्ट में ब्रेकअप हुआ है, कुछ लोगों का उनके पार्टनर के साथ जो है लड़ाई हो गई है तो इसलिए सेपरेशन में है, तो वही चीज़ उन्हें जो है हर्ट कर रही है, उन्हें दुख पहुंचा रही है, किसी तरीके से पेन फील कर रहे हैं Earth sign वाले, चाहे छोटी मोटी लड़ाई हुई है, चाहे कोई बड़ा डिजास्टर हो गया है, मतलब थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से ब्रेकअप हो गया, लेकिन पेन की स्थिति यहाँ बनती हुई नजर आ रही है। Earth sign वाले किसी बात को लेकर दुखी हैं और टेन ऑफ कप्स दिखा रहा है कि, और ये एकदम से सेपरेशन ऐसा था कि वो अपने पूरी you know wish complete देखते थे उस इंसान के साथ। कोई ऐसा इंसान है, किसी के लिए फीलिंग्स हैं Earth sign वालों के दिल में जिसके साथ वो हैप्पी मैरिड लाइफ देखते थे, जो उनकी इमोशनल फुलफिलमेंट थी, जो उन्हें पूरी खुशी देता था, दिल की खुशी देता था, और उसके साथ शादी और बच्चे सब करना चाहते थे Earth sign वाले। लेकिन यहाँ पे उनकी जो फीलिंग्स थी वो हिडन ही रह गई। जो उनकी इतनी ज़्यादा डिज़ायर थी अपने लव रिलेटेड पार्टनर से रिलेटेड, वो सब एक you know कहते हैं ना गुमनाम की ज़िंदगी, मतलब एक गुमनाम ही हो गई। उसकी फीलिंग्स पूरा अच्छे से एक्सप्रेस करने का मौका ही नहीं मिला कुछ Earth sign वालों को। और जो ये थ्री ऑफ वैंड्स दिखा रहा है कि वो सिंपली वेट कर रहे हैं, अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं उस पर्सन का जो कि उनके दिल में है, लेकिन उसके साथ किसी तरीके का सेपरेशन यहाँ चलता हुआ नजर आ रहा है। और उनकी जो इतनी ज़्यादा फीलिंग्स थी उस इंसान को लेकर, वो उसे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, हाइड कर रहे हैं और सिंपली इंतज़ार कर रहे हैं कि शायद कुछ पॉजिटिव हो जाए यहाँ पे। और लेकिन बॉटम ऑफ the deck यहाँ पे आया है एट ऑफ वैंड्स। लेकिन हो सकता है यहाँ पे कम्युनिकेशन, कुछ लोगों के लिए कम्युनिकेशन उस पर्सन से वापस आ सकता है, सबके लिए नहीं हो सकता ये, लेकिन कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि जो भी इंसान आपके दिमाग में है जिसने आपको हर्ट किया है, उनकी तरफ से कोई कम्युनिकेशन नवंबर के मंथ में कुछ लोगों के लिए आ सकता है। देखते हैं क्या कोई न्यू लव आ रहा है आपकी लाइफ में या नहीं। फाइव ऑफ कप्स, तो मुझे यहाँ कोई इतना कोई खास नज़र नहीं आ रहा, एक डिसअपॉइंटमेंट का कार्ड ही निकल के आया है, सॉरी फ्रेंड्स, लेकिन कोई न्यू लव मुझे यहाँ आता हुआ नहीं नज़र आ रहा Earth sign वालों के लिए नवंबर के मंथ में। और आप थोड़ा डिसअपॉइंटेड भी फील करेंगे नवंबर के मंथ में, थोड़ी पेन फील करेंगे, अपने जो इमोशंस हैं उन्हें दबाने की कोशिश करेंगे, you know बताएंगे नहीं खुल के अपने इमोशंस के बारे में, अंदर ही अंदर कहते हैं ना दुख को अंदर ही अंदर समेटना, वो वाला कुछ नज़र आ रहा है। और सिंपली आप बस वेट कर रही हैं कि कहीं से पॉजिटिविटी की एक किरण आ जाए तो हो सकता है कुछ लोगों के लिए तो यहाँ पे कम्युनिकेशन आ सकता है और कुछ लोग जो हैं सिंपली माइंड डाइवर्ट करने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ थोड़ा मिक्सअप हो, होंगे यहाँ पे या कोई पार्टी फैमिली पार्टीज़ कुछ अटेंड कर सकते हैं या फ्रेंड्स के साथ थोड़ा गॉसिप वगैरह में इन्वॉल्व हो सकते हैं और कुछ लोगों के लिए उनके पार्टनर की तरफ़ से यहाँ कम्युनिकेशन जो कि ऑलरेडी ये वाला जो पार्टनर था जिसने आपको हर्ट किया है उसी की तरफ़ से कुछ कम्युनिकेशन आ रहा है यहाँ पे। लेकिन ओवरऑल अगर आप पूछें कि कोई न्यू लव आ रहा है तो कोई न्यू लव नहीं आ रहा। सॉरी फ्रेंड्स बट जो इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है मैं वही बताऊँगी, ठीक है? चलिए एडवाइस एडवाइस देख लेते हैं। Camel preserve and you will overcome problem तो यहाँ पे जो भी आपकी प्रॉब्लम आप करंटली फेस कर रहे हैं फ्रेंड्स उससे निकलने के लिए यहाँ पे आपके लिए एडवाइस आई है preserve and you will overcome problem आपको कोई चीज़ प्रिजर्व करने की ज़रूरत है, वो किस सेंस में है आपको बेटर पता होगा आपकी लाइफ में, लेकिन यहाँ जो आपके लिए एडवाइस निकल के आई है preserve and you will overcome problem तो जो भी प्रॉब्लम आपकी लाइफ में सैडनेस चल रही है, उसे ओवरकम करने के लिए आपको प्रिजर्व करना होगा। मुझे लगता है आपको अपनी एनर्जी रिस्टोर करनी चाहिए पॉजिटिविटी की तरफ़, थोड़ी लाइट की तरफ़ बढ़ना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। जब आपको खुद, जब आप खुद अपने आप को खुश रखोगे फ्रेंड्स तो ऑटोमेटिकली आप पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हैं। तो इस नेगेटिविटी से बाहर निकलिए। प्रिजर्व कीजिए अपनी एनर्जी को। नेगेटिव थॉट्स में जो है ड्रेन मत हुई मत करिए अपनी एनर्जी को वेस्ट तो शायद कुछ यहाँ अच्छे चेंजेस आपको देखने को मिले। अगर आप नेगेटिविटी में खोते जाएँगे तो वो दलदल जैसा है कि जितना नेगेटिव सोचेंगे उतना नेगेटिव होता जाएगा। ठीक है? तो यही छोटी सी रीडिंग थी, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Okay bye bye.